हाय गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि आप 5 products से ये पार्टी makeup look कैसे कर सकते हैं, या आप वेडिंग गेस्ट makeup look भी समझ लें। तो ये मैंने जो है 5 products के साथ ये लुक क्रिएट किया है। अगर आप ये लुक अचीव करना चाहते हैं तो डेफिनेटली वीडियो को फुल देख लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए मैं बहुत ही कम और लेस products के साथ Makeup tutorial बताती हूँ और बहुत ही ईजी स्टेप बाय स्टेप आपको सिखाऊंगी कि जो आप मेकअप कैसे कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे बालों की हालत क्या हो रही है, क्योंकि मैंने बालों में रात में कुचैया बांधी थी और ऐसे ही मैं वीडियोस बना रही हूँ।
इस वीडियो को बनाने में 3 से 4 घंटे लगे थे, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। सबसे पहली चीज़ मैं आपको बताऊंगी कि मैं कोई भी फ़िल्टर का यूज़ नहीं करती हूँ। रियल जो मेकअप होता है मैं वो आपको दिखाती हूँ, वो आपको सिखाती हूँ। इसलिए मैं कोई फ़िल्टर वगैरह या फिर स्मूथनेस नहीं बढ़ाती हूँ कैमरे में, जिसे एज इट इज़ जैसा मेकअप आता है वो चीज़ आपको दिखाती हूँ, तो क्लियर आपके समझ में आ सके तो ये मेकअप मैं किस तरह से कर रही हूँ और कैसा मेकअप ओवरऑल आ रहा है करने के बाद। तो यहाँ पर चलिए मेकअप को स्टार्ट करते हैं। तो स्किन केयर अच्छे से करना होगा क्योंकि विंटर है, विंटर में ड्राई स्किन होने लगती है। तो आपने मॉइस्चराइज़र आपका जो भी करंट फेवरेट हो आप वो अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका बेस बहुत ज़्यादा फट रहा है, ड्राई हो रहा है, तो आपने बेस कैसे बनाना है वो वीडियो भी मैंने कल ही अपने चैनल पर अपलोड की थी एंड आपको वो जो है इस वीडियो के बाद आपको मिल जाएगी, वो वीडियो आप देख सकते हैं। उसमें अगर आपकी करंट में ड्राई स्किन है और आपका बेस स्मूथ नहीं है और आपको पार्टी में जाना है तो आप वो वीडियो देख सकते हैं। करंटली आप अपना बेस कैसे स्मूथ कर सकते हैं वो चीज़ मैंने उस वीडियो में बताई है। तो चलिए यहाँ पे मेकअप स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले स्किन केयर कर लिया था अच्छे से, ड्राई स्किन की वजह से मैंने बहुत ही लेस ज़्यादा अमाउंट पर जो है मॉइस्चराइज़र अप्लाई किया था। अच्छा, यहाँ पे डार्क एरिया है तो यहाँ पे मैं कलर करेक्टर का यूज़ ना करके सेम ये वाली पैलेट यूज़ करूँगी इस वीडियो में फुल। तो ये जो पैलेट है वो ब्यूटी ग्लिट्स की आई शेडो पैलेट है। इसमें से मैंने ऑरेंज शेड पिक किया है जिसको एज ए मतलब कलर करेक्टर में यूज़ करी हूँ। आप कंसीलर में ऐड करके अप्लाई कर सकते हैं, बट मैं इसको सिर्फ ऐसे ही आई शेडो के वो जो है जहाँ पे डार्क एरिया है वहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ ताकि एक कलर करेक्टर का इफेक्ट आ जाए और यहाँ पे जो डार्क एरिया है वो कवर हो जाए। अच्छा, यहाँ पर मैंने जहाँ पे कलर करेक्टर की तरह जो आई शेडो अप्लाई किया था उसको हाइड करने के लिए यहाँ पे मैं ओलिविया पेन स्टिक का यूज़ करी हूँ। ये एज ए कंसीलर भी वर्क करती है और एज ए फाउंडेशन भी वर्क करती है। इसकी एक अच्छी खासियत होती है कि ईज़िली ब्लेंड हो जाती है। इसकी जो टेक्सचर है, इसका जो फॉर्मूला है वो बहुत ही स्मूथ है, बहुत ही ईज़िली ब्लेंड हो जाती है, इसको दिक्कत नहीं होती इसको ब्लेंड करने में। अच्छा, जहाँ पे डार्क एरिया है वहाँ पे मैंने इसको अप्लाई कर लिया था। इसको जो आप अप्लाई कर लेंगे बेस को अप्लाई करने से पहले तो इससे आपका बेस एकदम स्मूथ आएगा। उसके बाद यहाँ पे मैं एज ए फाउंडेशन इसको अप्लाई करी हूँ। पूरे फेस पे मैं इस तरीके से जो है स्टिक को अपने फेस पे स्प्रेड करूँगी और उसके बाद ब्रश की हेल्प से इसको ब्लेंड करूँगी। यहाँ पे मैंने कोई फ़िल्टर यूज़ नहीं किया है तो आप बिल्कुल क्लियरली आप देखेंगे कि इसका कैसा लुक आता है।
अगर आपका फेस ड्राई करता है गाइस तो एक टिप आपको बताना चाहूँगी कि आप अपने फाउंडेशन में थोड़ा सा मॉइस्चराइज़र ऐड कर लें, जिससे आपका फाउंडेशन बहुत ही ईजिली ब्लेंड होगा और वो बिल्कुल भी केकी नहीं लगेगा। जो क्योंकि स्किन ड्राई होने की वजह से फाउंडेशन बहुत ज़्यादा केकी नज़र आने लगता है तो वो चीज़ आपकी नहीं होगी। आपने फाउंडेशन में मॉइस्चराइज़र ऐड करके अप्लाई करना है। अगर आप स्टिक अप्लाई कर रहे हैं तो भी आप मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हैं। ब्रश पे थोड़ा सा मॉइस्चराइज़र ऐड कर लीजिए और उसके बाद अच्छे से इसको ब्लेंड कर सकते हैं। अच्छा यहाँ पे जो है मैंने बेस अप्लाई कर लिया है। अब इसको सेट करने के लिए यहाँ पे मैं यूज़ करी हूँ कॉम्पैक्ट। आप कोई भी किसी भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास एडिडास का जो कि कॉम्पैक्ट है, ये थ्री इन वन किट है। तो इससे मैं जो है एक सेट लेकर पूरे फेस पे अच्छे से सेट कर दूँगी, जिससे क्या होगा मेरा पूरा फेस सेट हो जाएगा और मेरा मेकअप भी अच्छे से सेट हो जाएगा। अच्छा जी, यहाँ पे बेस मेरा हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे मैं ये वाला ब्राउन शेड पिक करके इसे अपनी आईब्रोज को फिल कर लूँगी। अच्छा आईब्रोज ज़्यादा फिल नहीं करेंगे क्योंकि ब्राउन शेड जो है थोड़ा विजिबल होगा, क्योंकि मेरी आईब्रो का जो कलर थ्रेड है वो जो है वो ब्लैक शेड में है, इसलिए बहुत ज़्यादा लाइट हैंड से मैं इसको जो है सिर्फ क्लियर करने के लिए आईब्रोज पे जो है अप्लाई करूँगी। बहुत ज़्यादा अमाउंट में नहीं अप्लाई किया। अच्छा आगे को थोड़ा सा स्ट्रोक देती ताकि आईब्रोज आपकी बहुत ज़्यादा फाइन नज़र आए और बहुत ही अच्छी दिखे, क्योंकि जो आप फाउंडेशन अप्लाई करते हैं वो आईब्रोज पे लग जाता है और आपकी आईब्रोज बहुत ज़्यादा फेक नज़र आती हैं। तो आपने उसको ज़रूर इन्हेंस करना है ताकि आपकी आई का मेकअप जो है वो अच्छा दिखे। तो अब आई के मेकअप के बारे में बता देती हूँ। तो मैंने बहुत ज़्यादा हैवी लुक नहीं रखा है, तो येलो ड्रेस के साथ जैसा मेकअप होना चाहिए वैसा किया है। आगे को इनर कॉर्नर पे मैंने येलो कलर अप्लाई किया है, दो शेड जो येलो के थे वो अप्लाई कर लिए हैं, अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। आउटर वी पे यहाँ पे मैंने ऑरेंज शेड को अच्छे से जो है ब्लेंड किया है। ये सेंटर तक मैं इसको ले जाती हूँ। तो हाफ ऑफ लिड पे जो है ये इस तरीके से मैंने शेड देते हुए अपना आई का मेकअप कंप्लीट किया है। आप ग्लिटर वगैरह भी अप्लाई कर सकते हैं। मैंने शिमर शेड्स का यूज़ करके अपना आई का मेकअप कंप्लीट किया है। उसके बाद यहाँ पे मैंने विंग लाइनर अप्लाई कर लिया है। अगर आप गाइज मेरा Makeup tutorial आपको अगर पसंद आता है तो मेरा प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाया करें, क्योंकि आप लोग जब सब्सक्राइब करते हैं तो बेल नोटिफिकेशन को प्रेस नहीं करते हैं, जिससे मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुंचते हैं और आप मेरी वीडियो देख ही नहीं पाते हैं। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करने के बाद बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दें। अच्छा, अब मैं बताती हूँ कॉन्टूरिंग करना। कॉन्टूरिंग में आप ब्राउन शेड पिक कर लें इस पैलेट से, कोई भी ब्राउन शेड, उससे जो आप अपने फेस को शार्प कर सकते हैं, कॉन्टूर कर सकते हैं। कॉन्टूरिंग आपके फेस को ज़्यादा इनहेंस करता है और आपके मेकअप को बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखाता है। जब आप मेकअप करते हैं, सब कुछ कर लेते हैं, अगर आपने कॉन्टूरिंग नहीं किया तो आपका मेकअप अच्छा ही नहीं लगता है। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा कॉन्टूरिंग करना। एंड उसके बाद यहाँ पे मैं इसी पैलेट से पिंक कलर जो है ये वाला मैंने दोनों शेड पिक करके इसको जो है अच्छे ब्लश कर लिया है। ये ब्लश शेड बहुत ही अच्छा लगता है पिंक स्टोन में, पीछे पीछे सा लुक भी आता है और मेरे ड्रेस की जो एम्ब्रॉयडरी है उससे भी मैच कर रहा था। उसके बाद यहाँ पे मैंने सेम पैलेट से ही हाईलाइटर शेड पिक किया है।
इससे जो है मैं अपने फेस को हाईलाइट करूँगी। हाइलाइटर से जो आपका फेस का जो बेस होता है वो बहुत ज़्यादा ग्लोई दिखने लगता है और बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड लुक आता है और आपका बेस बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, लाइटिंग में बहुत ज़्यादा प्यारा दिखता है। तो हाईलाइटर आपने बहुत अच्छे से अप्लाई करना है। तो हाईलाइटर मैंने इसी पैलेट से ही यूज़ कर लिया है, आप अलग से भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि 5 products ही यूज़ कर रही हूँ तो इसलिए मैंने इसी पैलेट से ही सारे प्रोडक्ट को यूज़ किया है। अच्छा, इसमें से ब्लैक शेड थोड़ा सा पिक करके मैंने जो है लोअर लैश लाइन पे अप्लाई कर लिया है ताकि एक शेडेड सा लुक आए। आप काजल भी अप्लाई कर सकती हैं, मैं काजल थोड़ा अवॉइड करती हूँ बट यहाँ पे मैंने सिर्फ जो है आई शेडो से थोड़ा सा लोअर लैश लाइन पे अप्लाई कर लिया है ताकि अच्छा लुक आए। उसके बाद मार्स कॉस्मेटिक के मस्कारा से मैं अपनी लैशेस को कर्ल कर लूँगी। आप लैशेस भी अप्लाई कर सकती हैं, अदरवाइज़ आप इसको स्किप भी कर सकती हैं। लैशेस मस्कारा ये बहुत ही अच्छा है, बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल है। मोस्टली मैं अपनी वीडियोस में ये वाला मस्कारा यूज़ करती हूँ, मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। अच्छा, लैशेस मैंने अप्लाई कर ली, उसके बाद यहाँ पे मैं लिपस्टिक यूज़ करूँगी। ये स्टार स्ट्रक की लिपस्टिक है एंड इसकी शेड जो है वो मेंशन कर दूँगी डिस्क्रिप्शन में, तो देख लीजिएगा कौन सा शेड है। एंड ये ड्रेस के साथ ओवरऑल इतना ज़्यादा प्रिटी शेड लग रहा था गाइस, मुझे देखकर ही मतलब इस लुक के साथ ये लिपस्टिक बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट लग रही थी क्योंकि एम्ब्रॉयडरी से भी मैच कर रही थी एंड इस ड्रेस इस makeup look के साथ भी बहुत ही अच्छी लग रही थी। आपको कैसी लग रही है कमेंट डाउन करके एक ज़रूर बताइएगा ये,
क्योंकि इस वीडियो में मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लगा था। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। ढाई से तीन घंटे लगे थे क्योंकि मैंने बालों को कर्ली भी किया था, थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा कर्ली नहीं हुए थे क्योंकि ये पंजाबी स्टाइल मैंने makeup look रखा था, इसलिए कर्ली बालों को सोचा था कि कर लूँ, लेकिन इतना ज़्यादा लुक नहीं आया था। अगर आपको ये लुक अच्छा लग रहा हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा ऐसी और वीडियोज़ देखने के लिए। डेफिनेटली अपने चैनल पर ऐसी और वीडियोज़ लाती रहूँगी, आपको बहुत ज़्यादा इंटरटेन भी करती रहूँगी और आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा मेरे चैनल से, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें। बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।